दोस्तो भारत और पाकिस्तान के मुकाबले का इंतजार सभी को रहता है और ये दोनों टीमें इस साल एसिया कप में टकरा सकती हैं वो भी एक नहीं तीन-तीन बार किरकेट फैंस को लंबे समय से जिस चीज का इंतजार था वो खत्म हो गया है पाकिस्तान किरकेट बोड ने ए एसिया कप दोज़ा तेश की तारीखों का इलान कर दिया है ये टूर्णामेंट 31 अगस्ते से 17 सितंबर के बीच पाकिस्तान और सिलंका में खेला जाएगा इसी के साथ भारत और पाकिस्तान के फैंस जो भारत और पाकिस्तान के मुकाबलों का इंतजार करते हैं उनका इंत तीन मैच खेले जा सकते हैं एसिया कप का फॉर्मेट देखा जाए तो इसमें हिस्सा लेने वाली 6 टीमों को दो गुरूपों में बाटा जाएगा और कुल 13 मैच खेले जाएंगे जिसमें से 4 मैच पाकिस्तान में खेले जाएंगे और 9 मैच सिलंका में खेले जाएंगे भा फिर इन दोनों टीमों का मैच होना तय है लीग राउंड के बाद हर गुरूप से दो टीमे सूपर फोर स्टेज में जाएंगी और इस स्टेज की टॉप टू टीमें फाइनल खेलेंगी अगर भारत और पाकिस्तान की टीमें एक ही गुरूप में रहेंगी तो एक मैच लीग प्राउंड में हो जाएगा इसके बाद अगर दोनों टीमें सूपर फोर में आती हैं तो फिर दोनों टीमें एक बार फिर भीड़ेंगी पिछले एसिया कप के कारिकरम के मताबिक सूपर फोर में पहुचने वाली टीम हर टीम से मैच खेलती है यानि अगर भारत और पाकिस एसी साल अक्टूबर नौंबर में होने वाले वाइंडर वर्ड कप की तैयारी करेंगी, वहीं पाकिस्तान पिछले साल की कसर पूरी करना चाहेगा, पिछले साल बावा राजम की कपतानी वाली इस टीम ने फाइनल में जगह बनाई थी, लेकिन सिललंका से मात खा गई थी, करें और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद